हुआ हेलो दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर और आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं इस चूटने एक नई की नोडिफिकिशन जादी करी है is work फोरदा आर्टिकिल्स फ्रेंट जो हमारे आइटिकल दोस्तों जोवी आड़िकल चल रही है जिन की उनके लिए जुन बारा दोहुजार अठारा को जिसमें इस हैई ने कहा है कि जिन कब जिनकी आर्टिकल्शिप कम्प्लीट हो चुकी है कब के लिए फॉर दे फॉर्स्ट येर एंदे सेकेंड ये और प्रेटिकल ट्रेनिंग उनके लिए ये टेस्ट कराया जाएगा मतलब इंस्टूट को अपने नॉमल जो आठ हाट पेपर लिए जाते हैं आई पीसी सी और के उससे थोड़ा हट के इंस्टूट चाता है बच्चो को चेक करने के लिए तो काउंसिल ने डेसाइड किया है कि हम स्टूट की फॉर्स्ट येर और सेकेंड येर की जो प्रेटिकल ट्रेनिंग है ठीक है उसमें हम ऑनलाइन एंसी क्यू टेस्स लेंगे और एक्जामेन कर पूछाएं उनकी 75 मार्क का कुश्चन पूछ प्रश्चतर माक के इनसे एंसे पूछी जाएंगे डिवरेशन टू आर्स की होगी फॉर्स्ट ये और हंब्रेड मार्क का डिवरेशन थीन घंटे की होगी फॉर्द इसका टाइम लिमेट और सारे पिरिए न बताऊंगा और दोस्तों प्लीज अगर आपको इस पुछ पसंद आए तो मेरे चानल को जरू सब्सक्राइब करिएगा और चलिए आगे बढ़ता है सेकेंड पॉइंट में क्या कहता है कि जो भी स्टुडेंट है जिन्होंने फॉर्स और सेकेंड यर की प्रेटिकल ट्रेनिंग कंप्रीट इयर विल बी इलिजिबल टू रिजिस्टर फॉर्ड़ सेट टेस्ट इस इंद सब्सक्राइब मान लिजे आपकी ट्रेनिंग वन येर कंप्लीट हो रहा है जैन से लेकि मार्च की बीच में तो आप रिजिस्टर करा सकते हैं कब एपरिल से लेके जून की बीच में सब्सक् सिस्टी परेटर से बिलो को ब्रेड मिलेगा ग्रेड मिलेगा और पासिर्ट से नंबर दिये जाएंगे और अब यह चैरिके स्वाग इंस्टिउड देने वाला है अब वो final में show करेगा आपके campus में क्या effect डालता है वो चीज़ें देखने लायक होंगी इसके बाद आता है जो grades होंगे would appear in the final mark sheet of the student ठीक है final के mark sheet of final मतलब final examination, CA final या IPCC किसमें वो देखा जाएगा पर फिलाल mark sheet में ये आपके grades show कियेंगे अब जो student appear करने वाले हैं वो maximum two or more times improvement के लिए his or her grades pay कर सकते हैं nominal fee और exam दे सकते हैं यानि maximum दो बार वो paper और दे सकते हैं अपना exam देने के बाद यहनि maximum two more times to improve more times मतलब first और दो बार और तो 303 बार exam आप दे सकते हैं जहां तक मुझे अभी इसकी clear मतलब से लग रहा है और जो best grade out of these code would be taken inclusion in the mark sheet में आपके शो करेंगे यह तो बहुत हीज़ा अब मैं आपको वतादो and the student will be selected one optional module for first level test and two optional module for second level test related to their practical training area the optional modules for each country training 25 marks would be अब जो first year second year के friends हैं उनको 50 marks का तो यह कंपल सरी है क्या आपकी accounting and auditing यह तो आपको कंपल सरी है accounting और auditing आपको देना कंपल सरी है लेकिन जो 25 marks remaining इसमें बच जाएंगे optional module purpose से वह आपका डारेक्ट टैक्स हो सकता है first year में second year में direct tax और sorry first year में आपका direct tax in direct tax internal audit और second year में direct tax including international taxation और internal audit यह point आपके हो सकते हैं अब यहाँ पर basically यह चीज़ धियान रगने लाग है कि यहाँ पर यह दोनों पॉइंट तो common है आपके first or second sorry second or third but first वाला पॉइंट जो उसमें international taxation second year में और involved हो जाने वाला है और 50 marks का compulsory आपका यह paper होने वाला है इसके बाद सीधा आ जाते हैं दोस्स जो first test आपका होगा student का will be on August 26 2018 and student who would be completing their first year and second year practical training during the second year second quarter of the 2018 मतलब कहने का कि आपका apple से लेके जून की बीच में जिनका होगा उनका एक्जाम 26 अगस 2018 को conduct होने वाला है means April से लेके जून तक की and would be eligible to appear these assessment during the August to December इसके बीच में eligible होंगे August to December की जिन लेकिन first exam 26 को conduct होगा similarly जो student complete कर रहे है है first year से second year की during July to September 2018 वो eligible होंगे October to December basically quarter wallet system चलेगा यहां पर and जो concerned student है उनको यहां पर एक BUS knowledge portal में एक लिंक यहां पर दिया गया है यह मैं description में डाल दूँँगा यहां से specific question paper मिल जाएंगे जो करेंगे तो आपको उपर की पूरी knowledge clear हो गई होगी grading system से आ गया होगा यह important है कि 75 marks आपका होगा first year में और 100 मार्स का second year में जिसमें 50 marks कंपल सरी है आपका किस चीज़ को लेकर यह accounting auditing and corporate law के लेकर और second year में यह आपके पास first year second year में जो optional होगा each 25 marks यह चीज़ें consist करने वाली हैं और उसके बाद हम लोग सिधा जाते हैं कि क्या दे रखा इंस्ट्यूट है अपने ICI के जो भी आपका knowledge portal है उसमें तो हम लोग सीधा इस page में चलिए क्लिक करते हैं और कोश्च करते हैं इसको खोलने की link चलिए मैं चलिए दूस्तों इस link को मुपन कर लेते हैं और देखते हैं क्या है यहां पर हमने यह देखिए जैसे आपका लिंक उपन क्या level 1 में देखिए सारे सब्जेक्स देर रखे हुए यहां पर सिर्फ एक सब्जेक्ट डिफरेंट होगा आपका यह इंटरनेशनल टैक्सेशन वाला डारेट टैक्सेशन बाकी सब में सेम हैं क्या लेवल थोड़ा अलग होगा यह से अब यह दिखिए जैसे कोशन मुन दे रखा आपका कंपनी है significant amount of transaction foreign currency क्या मैंने कोश्चन पढ़ा हुए मैं simply समझा देता हूं पर जैस करिए हमने दसलाग डॉलर की उसका कुछ अमाउंट दे रखा हुआ पचास डॉलर का आपका आवरेज रेट पास त्रीयर का और साथ डॉलर का आपकी प्रेवेलिंग मार्केट प्राइस दे रखा है तो सिधी सी बात है अपना जो पेपर है वो ओपन ही नहीं हो रहा ठीक है और यह दिकिए स्लेट किया मैंने जैसे अकाउंटिंग देख रहे हैं आप इंटर्नल ओडिट का ब्लाइक दो आपको ब्लाक ब्लाक दिख रहा हुगा अकाउंटिंग यह अभी पेपर मेरे रिखाल से अप्लोड ही नही लीजेगा और ऐसे ही हम लेटिस्ट वीडियो आपके लाते रहेंगे और आप देखते रहेंगे मेरे चनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए यह रेड बटन जो आएगा इसको प्लीज प्रेस कर दीजिए जिससे आपको मेरे नए अपडेट्स के बारे में पता चलता रह है और मैं आपको एजिली कनेक्टेड रह सकूँ ताकि इन फ्यूचर हम एक अच्छा कलाबरेशन सीए से रिलेटेट क्रिएट कर सके तैंक्यू सो मच गाइस और जल्दी मैं अपने रिविजनरी लेक्चर आगे अप्लोड करूँगा चलिए मिलते हैं जल्दी